हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Padhle India पर। आज हम DSSSB 2023 में जो भर्ती आने वाली है उसके qualification और syllabus के बारे में चर्चा करेंगे। तो पहली बात हम qualification की बात कर लें तो DSSSB में आपको फॉर्म भरने के लिए या तो आपके पास बीएड हो या बीटीसी है। फॉर्म इसका मार्च के लास्ट तक या अप्रैल में कभी भी आ सकता है। अगर आपको प्राइमरी में फॉर्म भरना है तो पेपर सीटेट पेपर वन हैं तो पेपर वन आपका नब्बे नब्बे या प्लस होना चाहिए।
की बात कर पास होना।
अगर अदर स्टेट के हैं तब भी आपको जनरल में ही काउंट किया जाएगा। अगर दिल्ली के निवासी हैं, अगर फॉर्म अप्लाई करते हैं उसके लिए बयासी अंक चाहिए और यही चीज़ उसके लिए टीजीटी के लिए भी चाहिए। एग्ज़ाम सेंटर की बात करें तो ये दिल्ली की वैकेंसी है तो ये एग्ज़ाम सेंटर दिल्ली में होगा। एज एज के लिए अंडर थर्टी होना चाहिए, अगर है तो अच्छी बात है, वरना मुस्कुराइए कि आप यूपी में हैं। टोटल वैकेंसी की अगर बात करते हैं तो टोटल वैकेंसी सोलह हज़ार के आसपास होने की संभावना है। अब बात करते हैं syllabus की। syllabus इसका दो पार्टों में डिवाइड होता है। पहली चीज़ तो हिंदी, दूसरा इंग्लिश, मैथ, रीजनिंग और जीए जीएस। हिंदी बीस नंबर की आती है, इंग्लिश बीस नंबर का होता है, मैथ भी बीस नंबर का होता है, रीजनिंग आपकी भी बीस नंबर की होती है और जीएस भी बीस नंबर का होता है। ये पार्ट वन जो होता है ये पूरा आपका क्वालिफाइंग होता है और इसके लिए आपको चालीस परसेंट इसके लाने होने चाहिए थे। अगर आप <clears throat> अदर स्टेट के हैं तब भी आपको चालीस परसेंट ही चाहिए, लेकिन अगर आप ओबीसी, ओबीसी या एससी में हैं और दिल्ली के हैं तो आपको लगभग पैंतीस परसेंट ये आपका होता है। पीआरटी के बात करें तो अगर पीआरटी में आपने फॉर्म अप्लाई किया है तो पेपर वन तो ये पार्ट वन तो सबके लिए कंपलसरी होता है। पीआरटी में बीएड और बीटीसी करते समय जो भी आपने शिक्षणविद की किताबें पढ़ी होंगी उसमें से आपका सौ नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा। अगर टीजीटी की बात करें तो टीजीटी का सौ नंबर का आपका नाइन्थ और टेंथ जो भी आपने जो भी आपका सब्जेक्ट बनता है वो बुक अगर आप कवर करते हैं तो उसी में से आपका सौ नंबर का, का सवाल पूछा जाएगा। पीजीटी की बात करते हैं तो पीजीटी में इलेवेंथ और ट्वेल्थ जो भी आपका सब्जेक्ट बनता है वहाँ से सौ नंबर का पूछा जाएगा। ये भी आपका क्वालिफाइंग ही होता है और इसमें भी पास करने के लिए आपको चालीस परसेंट से चालीस परसेंट से ज़्यादा के मार्क्स चाहिए। ओबीसी एससी एस अगर अदर स्टेट के हैं अगर अदर स्टेट के हैं तो भी आपको 40% क्वालिफाइंग होना चाहिए। ओबीसी और एससी के हैं और दिल्ली के हैं तो आपको 35% क्वालिफाइंग है। आई होप QUALIFICATION और syllabus के बारे में हमने चर्चा कर लिया। नेक्स्ट वीडियो में हम इस टॉपिक पर जो भी आपके हिंदी है, अंग्रेजी है, गणित है, रीजनिंग है और जीएस पर, इस पर डिटेल वीडियो बनाएंगे और इसके कौन-कौन से बुक्स आप पढ़ सकते हैं उस पर हम चर्चा करेंगे। जय हिंद।